और यहाँ पे ना मुझे खुद पता नहीं चलता कि भाई हुआ क्या। ठीक है, मैं गोली चला रहा होता हूँ भाई, दोनों को बहुत डैमेज देता हूँ, अंधा डैमेज, लेकिन कोई भी नो कुके नहीं देता।
The cold nights just don't feel.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू पबजी दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में, जो भरा है गलत सीन और गलत नेट से। और हाँ, आज तुम्हारे भाई का भी नेट फटता है और उसके साथ बंदा भी फटता है। खैर वो सब थोड़ा आगे जाके होगा, फिलहाल के लिए कतई नोवो आ रखे हैं, चार पांच बंदे ऊपर दिख गए हैं, लेकिन यार असल में यहाँ पे भी बंदे आए होते हैं जहाँ पे मैं उतरा हूँ तो एक सस्ती सकारेल मिली है, लेकिन यार स्क्वाड वाइप कतई महंगा वाला होगा।
ओ प्रॉपर।
अब यहाँ पे मैं ऊपर ना उतर के नीचे उतरता हूँ, एक गन उठाता हूँ, वापस ऊपर आता हूँ और दो बंदे पेल चुका हूँ। और यहाँ पे मैं सही बता रहा हूँ यार, मुझे खुद पता नहीं लगता, लेकिन ये पूरी स्क्वाड खाली हो जाती है। ठीक है, मैं सोच रहा था यार अभी एक आध किल हुए होंगे, देखता हूँ भैया चार किल। तो यही होता है यार, अगर आपको जल्दी धैड़ पैड गन मिल जाती है तो यार पेटी भी कतई धैड़ पैड ही बनती है। और ये बंदा यहाँ कतई फ्लैंक वगैरह, प्लैंक, हाँ एक नया शब्द सिखाऊं मैं, प्लैंक में चढ़ के कतई शॉटगन पटका रहा था भाई, जैसे तैसे बचा मैं इससे। और डीपी वगैरह मिल गई है तो यार ऊपर चढ़ के कतई सस्ते सपरे देंगे और कोई भी नॉक नहीं होगा। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आगे वाले जगह पे भैया एक्सियन चल रहा है। ठीक है, क्योंकि जहां पे मैं उतरा वहां पे जो एक्सियन होना था वो तो मैंने बहुत ही जल्दी खत्म कर दिया, लेकिन यार बाकी बंदे लड़ रहे हैं तो कैसे ना जाए वहां पे। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, ठीपीवी वगैरह लेता हूँ भैया, महंगे हेलमेट गन गुन गोली दबा के मिल गई है, तो आगे रस करने का टाइम आ गया है, है ना। और वो लोग भी यार कतई दबा के टीपीपी ले रहे होते, लेकिन उसके बाद भी खुले से जाके रस करेंगे।
इधर। लूट
अब जिस हिसाब से आगे पे गोली चल रही थी यार, मुझे पता है आगे फाइट फूट चल रही है कतई, है ना। तो बंदा ओपन में इधर उधर बक रहा था, उसे कतई डीपी का लोहा साइड चिपकाया और अब आगे की तरफ जा रहा हूं उसकी पेटी बनाने। लेकिन यार मेरी पेटी बनते बनते बचेगी, क्योंकि उसके दोस्त लोग, उसके भाई लोग वहीं पे बैठे हैं, लेकिन रस तो करना ही पड़ेगा। अब यहां पे मैं बहाना दूं भी तो क्या ही बहाना दूं, मतलब बगैर वेस्ट ऐसे चौड़ में रस करेंगे भैया, ये ठीपी लेके बैठे तो यार नॉक नहीं होऊंगा तो और क्या होऊंगा मैं।
तो पहले ये दोनों भाई इधर दबा के टीपीपी लेके बैठे होते हैं। जब मैं पेल पूल देता हूँ यार, नौक नूक हो जाते हैं, उसके बाद अपने कपड़े फेंक रहे हैं बिल्कुल। ठीक है मतलब देखो यार, कोई भी कपड़ा फेंक देना बंदा, देखो गन फेंक दे, गोली फेंक दे, चलता है, लेकिन जब बंदे ने कपड़ा फेंक दिया यार, समझ लो उसका दूर दूर तक कोई बंदा नहीं है यहाँ पे। तो इन दोनों की मैं धड़ पैड पेटी बनाता हूँ और जिससे ये लड़ रहे थे यार, अब उनकी बारी है, वो लोग भी पेलने वाले होते हैं मुझे। और देखो मैं अभी एक बार नॉक हो चुका हूं, लेकिन मैं सुधरा नहीं हूं। मतलब मैं दोबारा बगैर वेस्टर रस करता हूं, दोबारा हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है। तो इस बार मैं बोलता हूं यार, इस बार तो मैं भी टीपीपी लेके खेलूंगा।
नेट क्या है तेरे पे?
अब ये बंदे भी कतई खतरनाक टैप हो रहे हैं। मतलब भैया वेस्ट वुस्ट मेरे पे कद्दू नहीं थी भैया, नंगा भग रहा था मैं, पहले मुझे गोलियां पेल दी, ठीक है, हेल्थ की ऐसी तैसी करके भैया मुझे कोने में पेल दिया, और उसके बाद भाई नेट भी फेंक देते हैं यार, छोड़ दो यार, कुछ तो मत करो मेरे पे। तो नेट भी कर लिया इन्होंने, गोली भी पेल दी, लेकिन यार तुम्हारा भाई अब भी जिंदा है और अब भी ढीठ है तुम्हारा भाई, ठीक है, अभी नहीं सुधरेंगे यार, ऐसे नहीं सुधरेंगे हम। तो देखो सीन क्या होता है, इनका एक और बंदा होता है, वो भगता है आगे, ये जो नीले कंटेनर पड़े होते हैं ना, हाँ ये जहां पे मोली मूली करी गई है, जलती बोतल में आग जहां पे जल रही है, वहां की तरफ भगता है। लेकिन भाई हम यहाँ पे काफी देर इंतजार करते हैं, उसके बाद जब हम रस करते हैं ना, वो वहां पे कद्दू भी नहीं होता, मतलब भाई बिल्कुल गायब, ठीक है। अब वहां से वो किधर भगता है, मुझे पहले लगा था कि यार ये कतई फ्लैंक वगैरह मार रहा है, कतई पेल के रख देगा हमें साइड से, ऐसी हेल्थ की ऐसी तैसी हो रखी है। लेकिन यहाँ के पता चलता है यार वो भाई फ्लैंक नहीं मार रहे होते, वो भाई भग रहे होते अपनी जान बचा के। खैर यहाँ से मैं आके गाड़ी गुड़ी लेता हूँ, है ना, बग्गी बुग्गी छोड़ देता हूँ और यहाँ आगे जा ही रहा होता हूँ कि यहाँ पे एक खतरनाक बंदा मिलता है। मतलब महंगे कपड़े होते हैं भाई पे यार, देखो क्या ही सीन होते हैं इसके साथ भी। अब हमारे भाई यहाँ पे कतई सफेद भालू के कपड़े में बैठे पड़े होते हैं और यार ये बंदा यहाँ पे कौन से गत्ते फूक रहा था यार, मेरे समझ के पार है बिल्कुल।
आ जाओ पेटी।
और उसके बाद हमारे ये भाई इतनी चोड़ में गाड़ी लाते हैं, मतलब इनको लग रहा होता है यहाँ पे फुटपाथ है, ये कुचल कुचल देंगे यार, लेकिन धैड़ पैड साइड होता हूं और एकेएम का स्प्रे चिपका देता हूं कतई।
और जहाँ तक मुझे पता है ये बग्गी वाला वही बंदा होता है जो वहाँ कंटेनरों के बगल में भगा था यार, जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि नोवो में कोई और बचा नहीं था इसके अलावा। तो ये भाई कहीं से बग्गी का जुगाड़ करते हैं, भगाते हुए ले जाते हैं। और यार जिस हिसाब से वो भगा रहे हैं ना भाई, मैं नहीं समझ पा रहा हूं कि वो बंदा जाना किधर चाह रहा है। मतलब जहां पे भी जा रहे हैं भाई हमसे कतई दूर जा रहे हैं बहुत, क्योंकि हम तो भैया सीधा पेटी बनाएंगे। खैर उसके बाद मैं सीधा पोचंकी आता हूँ, टेंशन मत लो, रोजोक की पहाड़ी की तरफ भी जाएंगे। और पोचंकी में आते ही भैया जैसी गाड़ी और पार कर रहा होता हूँ मैं रूट से, कतई धैट पैट फुट स्टेप आते हैं, है ना। तो फुट स्टेप आ गए हैं, रस कैसे ना करें। और देखो यार पोचंकी में ऐसे कहीं बाहर से आके रस रूस करना बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि आपको कद्दू भी नहीं पता कि बंदे बैठे किधर हैं। लेकिन हमें ढीठ तो यार उसके बावजूद भी घुसते हैं अंदर। और इसे टाइम रहते ही पेल दिया, क्योंकि यार अगर वो दीवार से चिपक जाता ना यार, वो बंदा नेट पे नेट करता बहुत ही। और आगे एक और बंदा है। और जहां तक मुझे पता है यार पोचंकी एक अकेली ऐसी जगह है जहां पे फाइट घंटों चलती है। मतलब एक बंदा इस घर पे कैंप करेगा, दूसरा बंदा चौथे घर पे कैंप करेगा, दोनों बैठे रहेंगे और कोई रस नहीं करेगा। और जो बंदा रस करने की कोशिश करता है यार उसे कतई कैंप कुम करके पेल दिया जाता है। तो हाँ, पोचंकी में कतई लंबी फाइटें चलती हैं। तो देखो मुझे लगा था ये दोनों बंदे एक ही टीम के होंगे, लेकिन पता चलता है कि जो आगे बंदा पेला वो किसी और टीम का होता है, और जो इस हरे कपड़े वाले बंदे की पेटी बनाई उसकी टीम किधर होती है मेरे ख्याल से उस बंदे को खुद नहीं पता था, है ना। तो उसके बाद मैं चलता हूं फले ड्रॉप की तरफ, क्योंकि देखो सब कुछ कर लिया है, बंदे पेल दिए, भाग गए बंदे, लेकिन लूटा नहीं है कतई, है ना। ड्रॉप वगैरह लूटना पड़ेगा यार, महंगी गने हमें भी चाहिए जिंदगी में। अब यहाँ पे ये दोनों बंदे कतई मजे में बिल्कुल चौड़ में ड्रॉप वगैरह लूट रहे होते हैं, ठीक है। ये होती है भाई असली चौड़, ना समोक ना कुछ, ऊपर में है, देख भी नहीं रहे भाई, लूटे जा रहे हैं। तो एक की पेटी बन गई है, अब बाकियों की बारी, पूरे चार होते हैं यहाँ।
वहीं पे।
और यार इस बंदे ने जो पीक किया ना भाई, ये कतई अलग लेवल का था। मतलब मैं चाह रहा था कि यार दरवाजा फोड़ दूं, है ना, क्या पता कोई दिख जाए वहां से, लेकिन भाई पीक करते मेरी दो तीन गोली लगती है भाई, डेड पैड अंदर जाते बिल्कुल ही। मतलब बंदे को भी पता था यार प्री फायर कर रहा हूं, लेकिन भाई को देखना था मुंडी निकाल के कि यार सीन क्या चल रहे हैं। और यहाँ पे बंदे हमें कतई घेर लेते हैं।
और यार ये पीले कपड़े ना आजकल मुझे बहुत दिखने को मिल रहे हैं। मतलब अब ये कहाँ से मिल रहे हैं भैया, करेट ओपनिंग चल रही है, क्या चल रहा है मुझे नहीं पता यार, मुझे भी चाहिए, भले ही मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा उसे कभी। खैर देखो अब सीन क्या होता है, जब भी आप कतई रस रूस कर रहे होते हैं ना घरों में, जितने जल्दी हो सके कतई अंदर घुस जाओ, ठीक है, क्योंकि अगर आप बाहर खड़े रहोगे तो कौन कहां से आके कब गोली पेल के आपकी पेटी बना दे आपको खुद पता नहीं चलेगा। इसलिए जब भी मैं रस रूस करता हूँ यार कोशिश करता हूँ कि मैं अंदर घुस जाऊं, है ना। लेकिन अगर आप बगैर देखे अंदर घुसते हो तो वहां पे भी पेटी बननी है। हाँ अगर आपको पता है कि बाहर कद्दू कोई नहीं आपको पेलेगा तो बिल्कुल आराम से टीपीपी लो। लेकिन यार ये पबजी है और पबजी में गलत सीन होते और पेटी बनते टाइम नहीं लगता बिल्कुल भी। खैर यहाँ पे वो पीले कपड़ों वाला बंदा दूर भग जाता है और मुझे सही में नहीं पता क्यों, लेकिन मैं अभी तक लूट रहा होता हूं भाई, मुझे नहीं पता क्यों। खैर हमारे पीले कपड़ों वाले भाई रिवाइव होने ही वाले थे, लेकिन यार आखिरकार मेरी लूट लाट खत्म हो जाती है और हम दैट पेड़ा के आखिरी बंदे को भी पेल देते हैं। मतलब भाई पूरे चार बंदे बैठे पड़े थे, इसलिए थे ये पूरे चोड़ में, है ना। और यहाँ पे सीन क्या होता है, इस बंदे से मैं ए डब्ल्यू एम उठाता हूँ, इस पे सिर्फ पांच गोली, ठीक है। अब बाकी चालीस गोली ढूंढते ढूंढते मुझे घंटों लग जाते हैं। पहले मैं जाता हूँ ड्रॉप पे वापस, वहां पे नहीं मिलती। फिर अब बाद में आके यहाँ पे पता चलता है कि यार एक बंदे पे ए डब्ल्यू एम होती है और दूसरे बंदे ने कतई बीस गोली उठा रखी होती है। बढ़िया यार इनका सीन भी। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई अभी पोको का गिव अवे कर रहा है कतई रिहो टीवी में, और वहां पे डेली लाइव स्ट्रीम होती है रात के टाइम नौ के बाद। तो हाँ यार अगर आपने अभी तक वहां पे फॉलो नहीं किया है तो यार फॉलो करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी रिहो टीवी की। खैर यहाँ पे मैं देखता हूँ कतई ड्रॉप गिरा पड़ा है, बग्गी गिरी पड़ी है, लेकिन बंदा किधर पे है?
Enemies ahead.
तो हाँ यार उस बंदे ने बग्गी बुग्गी उधर छोड़ दी होती है और हमारे भाई यहाँ घर पे कैंपिंग बिछा के बैठे हैं, ठीक है, या बग्गी किसी और की होती है। खैर जो भी सीन हो, यहाँ पे एक चीज देख के मुझे बहुत गुस्सा आता है। मतलब देखो जब हम गाड़ी से आ रहे थे भाई चौड़ में गोलियां चलाते हैं, है ना, लेकिन जब गाड़ी हम ठोक देते हैं, जब हम रस करने लगते हैं, हमारे भाई भगना चालू कर देते हैं, ठीक है। और देखो यार अब दो चीज हो सकती है, या तो वो कहीं पे सांप बन चुका है या तो नदी पे जा रखा है, ठीक है। अगर बंदा सांप बना होगा तो मेरी पेटी बन सकती है, लेकिन अगर बंदा नदी में गया है तो यार चाहे कुछ भी हो जाए उसकी पेटी बगैर बनाए मैं जाऊंगा नहीं यहां से कहीं पे भी।
अब ये बंदा अकेला अपनी टीम का बाकी था या फिर इसके बाकी टीममेट भी है, हमें कभी पता नहीं चलेगा। क्योंकि यार भाई तैरने की कोशिश कर रहे थे और जब पानी में नोक नोक होते हैं ना यार, वहाँ पे सीधा पेटी बनती है और पेटी तैरती है कतई पानी में। तो हाँ यार, अगर आप भग रहे हो तो देखो, पहले तो भगो मत, है ना, भगना यार सही नहीं है भाई, फाइट फुइट ले लो, क्या पता बच जाओ। और अगर आप भगते भी हो, भगना पड़ ही जाता है तो यार पानी में तो गलती से भी मत भगना, क्योंकि भाई अगर मेरे जैसे ढीठ बंदे हैं ना आपका पीछा करते हुए, तो चाहे कुछ भी हो जाए आपकी पेटी बगैर बनाए वो छोड़ेंगे नहीं। और उतने में ही मैं यहाँ पे रस कर देता हूँ और यहाँ पे भी तीन बंदे होते हैं।
कूदा। तीन है।
तो देखो दो बंदे अभी भी जिंदा है, मैं धड़ पेड़ अंदर आ गया हूं और स्कोप खोल के बैठा हूं। और यहां पे ना मुझे खुद पता नहीं चलता कि भाई हुआ क्या। ठीक है, मैं गोली चला रहा होता हूं भाई, दोनों को बहुत डैमेज देता हूं, अंधा डैमेज, लेकिन कोई भी नो होके नहीं देता। मैं बोलता हूं भैया कवर में वापस निकल लो, ये दोनों बंदे इतनी गोली चलाएंगे कि पेटी बनेगी सीधा। मैं कवर में घुसता हूं, गोली चलाते चलाते दोनों बंदे ठिल जाते भाई। मतलब सही है यार, जब ओपन में भैया पेल रहा होता हूँ गोली कोई नहीं ढिलता, लेकिन जैसी कवर में वापस जाता हूँ गोलियां पेलते हुए दोनों बंदे ढिल जाते हैं। तो काफी सही है यार, यहाँ पे खाली कर देता हूँ। अब देखो गिने चुने ही बंदे बाकी हैं, तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि भाई जितने भी बंदे हो सबकी मैं ही पेटी बनाऊं, और इस कोशिश में ना कई बार अपनी पेटी भी बन जाती है। तो हाँ, मैं दोबारा से इसी घर पे आता हूँ, लेकिन इस बार बंदे भगते नहीं है भैया, कतई फाइट लेते हैं पूरी जान लगा के। अब या तो यहाँ पे मैं ही नशे में हूं, या तो भैया इस बंदे ने सिर्फ हाथ घुमाया और नेड अपने जेब में रख लिया। बहुत ही बढ़िया यार। अब यहाँ पे हम सबके सब यार जितनी भी नेट की जमा पूंजी होती है ना अपने पे, सारी बर्बाद कर देते हैं, किसी का नहीं फटता नेट। मतलब यहाँ पे एक एक सेकंड के अंदर तीन तीन नेट फट रहे हैं। मतलब भैया हलवा नहीं चल रहा है भैया, दबा के नेट किए गए हैं यहाँ पे, और ना वो लोग हमें ठिला पाए ना हाँ, हम तो खैर ठिला ही नहीं पाते। तो हाँ यार अंदर घुस गया हूँ, अब गोलियों से काम चलाना पड़ेगा क्योंकि नेट तो यार सस्ते ही हैं।
हील कर रहा हूँ। ऊपर मत जाओ ऊपर मत जाओ।
अब यहाँ पे सीन क्या चल रहा होता है यार, मुझे समझ नहीं आता, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा होता है कि कोई ना कोई है यहाँ पे जो वीएसएस भी चला रहा है अपने पे। मतलब हम लोग पे नहीं, ये लोग मेरे ख्याल से छत पे बैठे होते तो इन पे वीएसएस भी चल रही होती है, और कहाँ से चल रही होती है यार ये किसी को भी नहीं पता। तो ये लोग स्मोक वगैरह कर देते हैं ना, मतलब देखो यार स्मोक हो रखा है, अगर अंदर घुसेंगे तो फटफुट भी जाएंगे। तो सीधा नहीं जाता, मैं काफी देर इंतजार करता हूँ, उसके बाद इस कमरे में आके बैठते हैं हम, और बस ये इंतजार चल रहा है कि भाई वो लोग कोई एक गलती करें और हम सीधा रस करते हैं, है ना। वैसे उसमें भी दिक्कतें होंगी, लेकिन हाँ यार मैं इंतजार कर रहा हूँ कोई चटक बने और नेट नूट करने की कोशिश करे, और यही होता है। तो हमारे भाई जलती बोतल में आग फेंकने की कोशिश करते हैं, नॉक कर दिया है, अब ऊपर जाने की बारी।
वन एच पी है वन एच पी है वो।
अरे अब वन और आधा एचपी का तो मुझे कद्दू नहीं पता, मुझे इतना पता है दोबारा गया तो पेटी बनेगी। और हमारे भाई यहाँ पे मुझे नहीं पता कौन सा सौ आईक्यू दिमाग लगाते हैं, मेरे ख्याल से ये लोग जोन में नहीं थे, है ना, लेकिन ये साइड में जाके रिवाइव रिवाइव खेल सकते थे, लेकिन फिर वही बात है कोई वीएसएस भी पटका रहा था, तो वो बंदा कहता है सौ आईक्यू दिमाग लगाता है, वो समझ जाता है यार अपने टीममेट को वो कद्दू भी नहीं बचा पाएगा। भाई नीचे जा चुके हैं और हीलिंग पोत रहे हैं, तो मैं निकालता हूँ अपना एक सस्ता सा नेड, और ये महंगा कब बन जाता है यार देखो आप।
ओह नाइस वन।
तो हमारे भाई ने काफी बढ़िया दिमाग लगाया था, है ना, नीचे कूदे अंदर गए, हीलिंग वगैरह पेल ले होंगे कतई। मैं देखता हूँ यार कहाँ पे गया होगा बंदा, देखो एक ही जगह बाकी है, यहीं पे होगा, पकड़ लो इसे। और अगर आप सोच रहे हो कि मैं ऐसे जोन का डैमेज लेते हुए ऊपर क्यों जा रहा हूं, तो यार ग्रोजा पड़ी है ऊपर यार, हलवा नहीं चल रहा है यहाँ पे, तो ग्रोजा लूटता हूँ और मुझे वीएसएस वाला दिखता है यहीं पे।
नहीं चाहिए गाड़ी।
और मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन यार हर बंदे को भगना इस जगह से। पहले एक बंदा भगा, उसे पानी में पेला, अब देखो इसका भी पीछा करके पेलता मैं, लेकिन यार जोन जोन आ गया है और जोन भाई हो चुके हैं काफी छोटे, और इस टाइम पे पंगा लेना मतलब यार सीधा पेटी बनना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक जलती बोतल में आग आगे फेंकता हूँ, मुझे भी पता है कद्दू कुछ नहीं होगा उससे, और उसके बाद इस पार आ जाता हूँ, है ना। तो हमारे भाई उस पत्थर के पीछे बैठे पड़े हैं, कतई गिल्ली सूट है भाई पे, और मेरे, मेरे पे ए डब्ल्यू एम है, जिसको मैं बहुत ही ज्यादा बदतमीजी से चलाता हूँ, बहुत ही सस्ता चलाता हूँ।
अब मैं AWM की दो गोली बर्बाद करता हूँ, दोनों सर के पास से जाती है उसके, लेकिन लगती एक भी नहीं है, है ना। अब देखो सीन क्या है, स्मोक वगैरह बना दिए हैं, हम है बहुत ही ज्यादा ऊपर में, पानी के उस पार बंदा है, पीछे भी बंदे होंगे ही होंगे, तो अपने को जो भी करना है भैया कतई सोच समझ के करना होगा, नहीं तो पेटी बनते देर नहीं लगेगी। और यार 20 से ज्यादा किल करने के बाद जब पेटी बनती है ना, उस चीज का दुख कतई अलग लेवल पे होता है। और इतने में ही एक पीछे बंदा दिख जाता है हमें।
क्लोज
तो हमारे भाई कतई पेड़ के पीछे जाके सांप बन चुके हैं
मार मारा नहीं उसे?
और हमारे दूसरे भाई पीछे पानी के पार जाके सांप बन चुके थे। तो एक सांप से तो निपट लिए, लेकिन एक अभी भी बाकी है जिसे उठने पे मजबूर कर देते हैं हम लोग। अब पहले मैं भी यही सोच रहा होता हूं कि यार ये बंदा सांप बन के उठा कैसे, इतनी उछल कूद कैसे आ गई भाई मैं अचानक से। तो बाद में पता चलता है मेरे ख्याल से मेरे टीममेट ने उसके पीछे नेट किया होता है, तो भाई को उठ के आना पड़ता है।
किधर किधर? भाई रुको।
अब यहाँ पे मैं चाहे तो अपनी AWM के साथ मजे कर सकता था, है ना, गलती से हेडशॉट पेलने की कोशिश करता, लेकिन देखो जोन भाई आ चुके थे और वो बंदा अपनी चौड़ में जोन के बाहर से स्प्रे दे रहा था। तो यार मैं नहीं चाहता था मेरी एक किल कम हो, तो भैया ग्रोजा से ही पेल दिया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार जाते जाते लाइक पेलना मत भूलना यार, पेल के रख दो कतई। ये जो नीली नदी है ना जिसपे हरी पेटियां बनाई है मैंने, इसकी तरह कतई नीला टैप कर दो लाइक के बटन को, मजा टैप आ जाएगा बिल्कुल ही। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो Subscribe करो और भी ऐसे ही गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए।